कि लौकी की बर्फी बनाने के लिए मैंने 500 ग्राम लौकी लिए और इसको कद्दूकस कर लिया है इसको हम इस कड़ाई में डाल देंगें गैस ओन कर देंगे अब इसमें मैंने यह आधा कप दूट डाला है क्योंकि लौकी वैसे भी फटाफट बनती है और इसमें हम मावा भी एड़ करेंगे इसलिए मैंने ज़्यादा दूद नहीं लिया इतना ही दूद लिया है कि हमारी लौकी अच्छे से बॉइल हो जाए अब इसे बॉइल करने में करीब आठ से दस मिनिट लगेंगे बीच बीच में इसे ऐसे चलाते जाएंगे आप देख सकते हैं इसका सारा दूद सूख गया है और लौकी भी अच्छे से पक गई है अब इसमें मैं करीब 100 ग्राम मावा डाल डियूँ मावे को मैंने पहले शेका नहीं था क्योंकि इसमें यह सिख जाएगा लौकी की बर्फी काफी टेस्टी लगती है इसे आप रत में भी खा सकते हैं अब इसमें एक चम्मच गी एड़ करेंगे जिससे इसकी सिकाई अच्छे से हो जाए इसे हम दो से चार मिनिट तक सेखेंगे फिर इसमें चीनी एड़ करेंगे अब इसमें यह बन फोर्ट कप मैंने चीनी लिया आप इसमें ग्रीन फूड कलर भी डाल सकते हैं अगर कलर इसका चेंज चाते हैं तो जब तक यह चीनी डिजॉल्व हो रही है तब तक मैंने यह ठाली यह इसे जमाने के लिए इसको गी से ग्रीस कर दिया है अब इसमें चार चमबच में नारियल बुरादा अड़ कर रही हूं अब इसको हलका सा ठंड़ने देंगे के आइस आफ करके फिर इसे थाली में ट्रांसफर कर देंगे उससे पहले इसमें थोड़ा इलाइची पाउडर डालेंगे आप चाहें तो ड्राइफ फूर्ट भी डाल सकते हैं इलाइची पाउडर अब इसे थोड़ा हलका ठंड़ा होने देंगे थोड़ा यह ठंड़ा हो गया है अब इसे थाली में ट्रांसफर कर देंगे इसे पंपने कर दोड़ा है यह है यह जहें गया है रहते हैं इसे नह स्वाइची प्रांस आप़ा है आपके अपके फ्रांस रहता है अज़ात बंपया है इसे आपके बंपर स्वाइब थोड़ा इसे थाली को टैप कर देंगे जिससे अच्छे से जम जाए अब इसे बादाम और पिस्ता से हम गार्निश करेंगे लीजिए तयार है लौकी की बर्फी इसे आप भी जरूर से ट्राइ कीजिए और प्लीज कमेंट बॉक्स में बताइए कैसी लगी आपको लौकी की बर्फी और मेरी चैनल पर नए है तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिए जिससे नेक्स्ट अपडेट्स आपको मिल सक कि अड़ी झाल, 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 झाल.